अच्छा सुनो, सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करो मेरी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, कैसे हो आप सब, मैं हूँ भारती, स्वागते आपका फिर से एक बार मेरे चैनल में के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि एक ही ड्रस को आप कितनी तरह से अपर कर सकते हैं का फेंड्स को पहन करके अगर कहीं चले गए एक या दो वार तो आप उस ड्रस से बोर हो जाते होंगी मैं तो हो जाती हूँ, मैं एक ड्रस को अगर पढ़ दो पहल रो जाती हूँ बस बट यह है ना कि उसको निहीं सकते हैं, उसको फेट नहीं सकते हैं तो एक आइडिया है कि उस ड्रस को और कुछ नए तरीके से चेंज करके पहले जिसे किसी को पता भी नचली कि आपने वही ड्रस पहन रखी है और आपका बहुत अच्छा नया लुक भी है इका जाएगा तो मै एक जम सूट है तो मैं उस जम सूट को पाँ तरह से पहन कर दिखाओ अगर आपके पास भी जम सूट है तो आप इस जो ट्रिक मैंने बताऊंगी उनको जरूर आप फॉलो कीजेगा यह वीडियो बहुत ही ज़्यादे इंट्रस्टिंग होने वाला है प्लीस मेरे वीडियो को पूरा देखेगा लास तक बहुत ही अच्छा है लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अपने मेरे चैनल को अभी तक अबस्वाइब नहीं किया है तो प्लीस मेरे चैनल को अबाई करदो और वीडियो को लक n उसकी हो आप इस बीडियो को आपने बहुत च्छालब आपकू आट यह तो पर चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को फ्रेंड्स ये मेरा जम सूट है इसको मैंने पैंटालून से पर्चेस किया हुआ था मरून कलर का है ये इसको मैंने एक या दो वार ही वियर किया हुआ ये मुझे बहुत जादा पसंद है मैं आज आपको इस जम सूट को ये फाइव डिफरेंस स्टाइल में पेयर करके दिखाऊंगी मेरा जो फर्स्ट लुक है वो मैं डैनिम की शॉर्ट जैकेट के साथ दिखाऊंगी आपको काफी अच्छा लुक देगा ये अगर आप स्कूल गोइंग गर्ल है या फिर कॉलिज गोइंग गर्ल है तो इस तरह का लुक आप अचीव कर सकते हैं काफी अच्छा लगता है ये लुक अगर आपके पास लॉंग में डैनिम जैकेट है न तब भी आप वेएर करें काफी अच्छा लगेगा वो भी शॉर्ट भी काफी अच्छा लगेगा लुक लॉक अगर आपके पास जlum शूट है तो ये आप जरूर ट्राय कर सकते हैं स्केल लुक में यह वाइट कलर की नैट enclosure वियर करोंगी इसमे जो प्रिंट पीछे बना हुआ हुआ । वो मेरे जम सूट के साथ काफी मैच कर रहा है, जम सूट मेरा डार्क कलर का है, और मैंने वाइट कलर की श्रग पैनी हुई है, तो ओवर और लुक काफी अच्छा लग रहा है, आप डार्क और लाइट का हमें रखेंगे ना कपड़े में, तो आप बहुत अच्छा निकल के आता है, और इसको डिफरेंट लुक देने के लिए, मैंने ये लैदर की बेल्ट पानी हुई है, इस तरह का लुक भी काफी स्मार्ट लगता है, अगर आप कहीं फ्रेंड्स लोगों के साथ घूमने जा रहे हैं, और इसके साथ मैंने ये लैदर का स्लिंग बेल्ट लिया हुआ है, अगर आपके पास लैदर की बेल्ट नहीं है, तो आप कपड़े की बेल्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बस से ये ध्यान रखेगा कि आपके उड्रस के साथ मैच कर रही हूँ, काफी अच्छा लुक देगा, इस तरह का आप ट्राइक कर सकते हैं, अगर आपके पास जम सूट है तो, फ्रेंड्स थर्ड लुक में मैं जम सूट के उपर ये लाइट पिंग कलर का टॉप वेयर कर रही हूँ, और इसके साथ मैंने एक हैंड बैग लिया हुआ है, बस एक चीज़ का अप्धिहान रखिएगा कि टॉप बंद गले का हो, जिससे आपका जो जम सूट है उपर दिखाई ना दे, आप इस लुक को ऑफिस में कैरी कर सकते हैं, काफी स्मार्ट लगेगा, फ्रेंड्स फोर्थ लुक में मैं इस जम सूट को एस प्लाजो वियर कर रही हूँ, इस कुर्ती के साथ, इस कुर्ती में जो कलर है, वो मेरे जम सूट से काफी मैच कर रहा है, बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि मैंने जम सूट पहन रखा है, और इसमें मैंने लॉंग एरिंग पहने हुए है, ब्लेसलेट पहना हुआ है, काफी अच्छा लुक लग रहा है, इस तरह का लुक आप आप अफिस में भी आप कर कि जाल सकते हैं, किसी पार्टी में भी कर सकते हैं, अगर आपके पास जुम सूट है, इस लुक को आप इसके साथ बहुत अच्छा लग रहा है, और मैंने सिल्वर कलर का क्लच ले रखा है, बैंगल्स जाली है, ये पूरा लुक एक पार्टी लुक दे रहा है, अगर किसी पार्टी में आप जा रहे हैं, करवा चौत में दिवाली पे ये लुक आप कैरी कर सकते हैं, बहुत कीजिएगा, आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो भी मिलती हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, ओके बाए,